हाई फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल एसके सोनू टेक वर्ल्ड कैसे है फ्रेंड उमीद है मस्त होंगे ब्यास्त होंगे और अपने परिछा के त्यारी में लगे होंगे देखिए फ्रेंड इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जीएपी उनिवर्सिटी छपरा आप सभी का एक कंफ्यूजन दूर करने वाला हूं बहुत सारे छात्रों का कमेंट आ रहा है कि सर बताइए कि असना तक पाठठड का एक्जाम होने वाला था उसी डेट पर अब पीजी का भी एक्जाम का डेट जारी किया गया है क्या एक साथ एक्जाम हो पाएगा इस वीडियो के आने की आपको कोशिस करूंगा कि आपका जो एड्मिट काड है कब से मिलने वाला है चलिए वीडियो को सुरू कर लेते हैं उससे पहले आपी चैनल को सस्क्राइब करके घंटी को जरूर दबा दें चलिए वीडियो को सुरू कर लेते हैं फ्रेंट आप सभी को मालम होगा क 24-8-2022 से आपका Part 3 का Special और जो रेगुलर है 1821 का उन लोग का एक्जाम होने वाला है लेकिन उसी बीच में क्या हो गया यहां पर आप देख सकते हैं सेकंड सेमेस्टर ओल्ड एन न्यू कोर्स सेसर 18-20 एंड 29-21 आप यहां पर देख सकते हैं इसका भी डेट सीट जारी कर दिया गया है डेट सीट में आप देख पा रहे हैं कि यहां पर 26-8-2022 से आपका जो एक्जाम है PG का एस्टार्ट हो रहा है जबकि अस्तना तक पार्ट थर्ड सेसर 18-21 एंड 27 एंड 27 एक्जाम इले 27 एक्जाम का भी एक्जाम 24-8-2022 से शुरू होने वाला है और बहुत से शातरों के मन में कनफ्यूजन है कि क्या दोनों एक साथ एक्जाम हो पाएगा तो देखिए फिर सबसे पहले में आपको एक बात बताना चाहूँगा कि आप लोग बात बात पर संस्वेंस बना देते हैं किर्पिया आप लोग कनफर्म हो जाएं कि आपका जो डेर्शित जारी हो गया है उस पर हर हाल में एक्जाम होगा एक काम तो कॉलेज को करना है इवनिभर्सिटी को करना है कि ओ कैसे माइनेज करेगा आप अपने त्यारी में लगे रहें और रेगुलर अपना त्यारी को करते रहें क्योंकि आपके पास अब ज़्यादा समय नहीं बच चुका है आज आपको मालम होगा कि 28-2022 हो चुका है आपके पास मात्र 21 दिन का समय बचा हुआ है तो आप लोग कोशिज करें कि अधिक से अधिक लिखने का प्रेक्टिस करें क्योंकि आप सभी को मालम होगा कि बहुत ज़्यादा एंसर लिखना होता है हर मार्केट में आपका गेस्टेपर उपलब्ध है अगर आपको लोग कोशिज बैंक लेना चाहते है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है सेलेक्टेड कोशिज लेना चाहते है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है कुछ-कुछ subject आपका selected question मिल जाएगा जिसको आप लोग purchase कर सकते हैं चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आपका जो admit card है और कब से मिल सकता है देखिए फ्रेंड कोई भी exam होता है उसके 5 या 6 दिन पहले admit card को जारी किया जाता है तो अब ही आपके exam में बहुत ज़्यादा समय है 20-21 दिन का समय है उमीद है कि 15 के आसपास या उसके 17 के आसपास आपका admit card मिलना शुरू हो जाएगा जैसे ही इसके बारे में कोई information आती है मैं आप सभी को हर हाल में बताने की कोशिस करूँगा आप सभी इस चैनल पर ऐसा ही बने रहें और चैनल को subscribe करके घंटी को दबा दे चलिए फ्रेंड फिर मिलेंगे तब तक के लिए जैहिंद